बहुजन समाज की हर खबर पाने के लिए सब्सक्राइब करें Ambedkarite People's Voice और बेल आइकन दबाएं।
इसमें Noratram Loroli आप देखना शुरू कर चुके हैं Ambedkarite People's Voice. दरअसल आपको बताया, भारतीय जनता पार्टी बीजेपी को अभी चुनाव हराना इतना आसान नहीं है। बीजेपी को चुनाव हराने के लिए आपको बहुत ही मजबूत गठबंधन और बहुत ही मजबूत ताकत की जरूरत है। उत्तर प्रदेश में सपा और बसपा का गठबंधन मिलकर भी, बीएसपी और समाजवादी पार्टी का गठबंधन मिलकर भी लोकसभा के अंदर, जो लोकसभा चुनाव के अंदर बीजेपी को टक्कर नहीं दे पाए थे। उत्तर प्रदेश अभी बिहार में हुए चुनाव के अंदर भी कांग्रेस आरजेडी का गठबंधन भी मिलकर और लेफ्ट पार्टियों का गठबंधन मिलकर भी बीजेपी को सत्ता से बेदखल नहीं कर पाया था और बीजेपी काफ़ी बड़ी पार्टी बनकर निकली बिहार में। लेकिन उत्तर प्रदेश की राजनीति एक अलग है। 2022 के अंदर यहाँ विधानसभा के चुनाव है और आपको पता है कि इस वक्त बड़ी अपडेट जानकारी ये मिल रही है कि असदुद्दीन ओवैसी, ओम प्रकाश राजभर इस तरीके की पार्टियां हैं वो गठबंधन अलग करेगी। चंद्रशेखर आज़ाद अलग चुनाव लड़ रहे हैं गठबंधन करके इनके साथ, बीएसपी अलग चुनाव लड़ेगी, सपा अलग चुनाव लड़ रही है। सपा ने भी साफ कर दिया कि वो बड़ी पार्टी से गठबंधन नहीं करेंगे। इसके अलावा आपको बता दें कि कांग्रेस पार्टी से कोई भी अब की बार कोई साथ लेना नहीं चाहता है और बीजेपी अपने दम पर अकेले चुनाव लड़ रही है। तो यानी कि कुल मिलाकर हम देखने की कोशिश करें तो तमाम राजनीतिक पार्टियां अगर अलग अलग चुनाव लड़ती है तो सबसे ज़्यादा मुश्किल में पड़ती है बाकी पार्टियां और फायदे में रहती है भारतीय जनता पार्टी। यानी कि जितनी ज़्यादा पार्टियां अलग अलग चुनाव लड़ेगी उनमें बीजेपी काफ़ी ज़्यादा फायदे में रहेगी। इसके पीछे का कारण मैं आपको बताऊं, बीजेपी का जो वोट बैंक है, जनरल कास्ट अपर कास्ट को लोग माना जाता है, वो वोट बैंक आपको बता दें कि चाहे कितनी पार्टियां गठबंधन चुनाव लड़े वो बीजेपी को ही वोट जाना है। इसके अलावा मोदी के नाम पर ओबीसी का भी काफ़ी ज़्यादा, ओबीसी जो समाज है उसका भी, पिछड़ा वर्ग का भी बहुत ज़्यादा वोट है वो जाता है। इसके अलावा आपको बता दें कि एससी में से भी वोट है वो डाइवर्ट होते हैं उनकी तरफ। इसके अलावा अन्य जो जातियां हैं उनकी तरफ से भी होता है। लेकिन बहुजन समाज पार्टी का जो कोर वोटर है उसके अंदर से चंद्रशेखर आजाद जैसी छोटी छोटी पार्टियां वो कोर वोट काट लेगी। अखिलेश यादव की जो पार्टी गठबंधन है वो अखिलेश यादव की जो पार्टी है उसका भी आपको बता दें कि शिवपाल यादव और ओम प्रकाश राजभर जैसे जो नेता है वो वोट काट लेंगे। यानी कि थोड़े थोड़े उनकी चाहे जीत हासिल हो या ना हो, लेकिन पिछड़ों को ये नुकसान पहुंचा लेंगे। मुस्लिमों को असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी नुकसान पहुंचाएगी, कांग्रेस अलग नुकसान पहुंचाएगी, कांग्रेस इतनी मजबूत उत्तर प्रदेश में है नहीं, तो सपा और बसपा दोनों कमजोर हो जाएंगे और दोनों के वोट बैंक है वो कम हो जाएंगे। तो ऐसे हालात में भारतीय जनता पार्टी को जीतने का अवसर प्रदान हो जाएगा और भारतीय जनता पार्टी एक बार फिर से सरकार बना सकती है। अगर उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ सरकार को रोकना है तो एक मजबूत गठबंधन की जरूरत है। आज की तारीख में अगर एक मजबूत गठबंधन उत्तर प्रदेश में बनता है तो उत्तर प्रदेश की सत्ता पर फिर से बहुजनों का राज हो सकता है, वरना योगी आदित्यनाथ का सरकार बनना एक बार फिर से अगर इसी तरीके से, जिस तरीके से अभी हाल के प्रदर्शन चल रहा है, जिस तरीके से गठबंधनों की बातें चल रही हैं, उनको देखने की कोशिश करें तो साफ नजर आ रहा है कि एक बार फिर से योगी आदित्यनाथ की सरकार उत्तर प्रदेश में बन सकती है। अब बड़ा स्टेप की जरूरत है कि उत्तर प्रदेश में एक बड़े राजनीतिक कदम उठे और सभी विपक्षी दल एक साथ मंच पर आए तो ही उत्तर प्रदेश में रोका जा सकता है। मिलेंगे इस वीडियो अपडेटों के साथ, तब तक आपसे लेते हुए लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।